जुलाई के पहले दिन से ही प्लास्टिक के पन्नियों सहित अन्य प्लास्टिक उत्पादों की बिक्री व उपयोग पर लगे कड़े प्रतिबंध के बाद मनपा के एनडीए दस्ते ने भी अपनी कार्रवाई तेज कर दी है, जिससे शहर में खलबली मची हुई है। जुलाई के पहले दिन से प्लास्टिक की पन्नियों सहित अन्य प्लास्टिक उत्पादों की बिक्री पर उपयोग पर लगे कड़े प्रतिबंध के बाद मनपा के एनडीए दस्ते ने भी अपनी कार्रवाई तेज कर दी है। 5 से 10 हजार रुपए का जुर्माना नियम का उल्लंघन करने वालों पर लगाया जा रहा है। साथ ही सामग्री भी जब्त की जा रही है। शनिवार को भी सभी जोन के दस्तों ने 22 प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई कर 2,30,000 रुपयों का दंड लगाया। साथ ही 133 किलोग्राम प्रतिबंधित प्लास्टिक की पन्नियां जब्त की गई। वहीं एक लैब के खिलाफ मेडिकल कचरा सामान्य कचरे के साथ मिलाकर फेंकने के चलते कार्रवाई की गई, तो एक जगह पर भवन निर्माण सामग्री रोड पर फैलाने के चलते दंडात्मक कार्रवाई भी की गई। प्रतिबंधित प्लास्टिक पन्नियों का उपयोग करने वालों पर जांच अभियान तेज किए जाने से हड़कंप मचा हुआ। एनडीए दस्तों को जांच के दौरान रात करीब 8 बजे भावसार चौक में प्रतिबंधित सिग्नल यूथ प्लास्टिक पन्नियों से लदी दो गाड़ियों को पकड़ने में सफलता मिली, तो दोनों गाड़ियों में लगभग 800 किलो से अधिक माल लदा हुआ था। उक्त कार्रवाई स्वच्छता अधिकारी सुरेश खरे के साथ ADS team commander Sushil Tupte, Nilesh Patil, Sanjay Gaur, Ashish Gumre, MD Sharik ने की। 30 बैग प्लास्टिक पन्नियां जब्त की गई। व्यापारियों और नागरिकों से पर्यावरण संवर्धन हेतु सिंगल यूज प्लास्टिक और थर्माकोल की वस्तुओं का उपयोग नहीं करने की अपील की गई। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरा, BCN news, nagpur.